आज की ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि आज हम बना रहे हैं आचार, हम गुजरातियों का फेवरेट गोड़ केरी का आचार। तो इसे हम गुजराती में gor keri nu athanu बोलते हैं। इसे हम सुबह ब्रेकफास्ट में भाखरी के साथ, थेपला के साथ, किसी भी चीज़ के साथ हम इसे खा सकते हैं। ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है और बनाने में बहुत ही इजी है। तो चलिए आज बनाते हैं gor keri nu khattu meethu athanu। तो गोड़ केरी का आचार बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए कैरी। तो यहाँ पे मैंने राजापुरी कैरी ली है जो स्पेशली आचार बनाने के लिए आती है। अगर आपके यहाँ इस तरह की राजापुरी कैरी नहीं मिलती है तो कोई भी देसी कैरी मिलती है जो खट्टी हो वो आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन दो किलो कैरी ली है, लेकिन दो किलो कैरी से मैं दो तरह का आचार बनाने वाली हूँ। तो मैंने दोनों साथ में ही ले ली है, एक खट्टा भी आचार बनाऊंगी और मीठा वाला भी बनाऊंगी, लेकिन अभी मैं आपके साथ मीठे वाले आचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सारी कैरी को मैंने अच्छे से धो लिया है क्योंकि कैरी के ऊपर जो चिपचिपा पदार्थ आता है उसे अच्छे से धोना बहुत ही ज़रूरी है। तो सारी कैरी को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब कैरी को हमें अच्छे से पोंछ लेना है, उसे एकदम ड्राई कर लेना है। चलिए अब कैरी की हम खाल निकाल लेते हैं, मतलब कि उसे छील लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक किलो कैरी का बना रही हूँ, तो मैंने मेज़र करके ली थी, तो मैंने एक किलो जितनी कैरी की अच्छे से खाल निकाल ली है, मतलब कि उसे छील लिया है। ये जो हम मीठा अचार बना रहे हैं उसमें कैरी को गलने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, तो कैरी को हम छील के अगर लेंगे तो वो फटाफट से गल जाएगी और हमारा अचार फटाफट से बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक किलो कैरी को छील लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ी और एक छोटी कैरी ली है, तो तकरीबन एक किलो जितनी हो जाती है। तो यहाँ पे इसे छील के अभी इसे हमें पीसीस में कट कर लेना है। आप इसे चाहो तो एकदम छोटे छोटे पीसीस में भी कट कर सकते हो और अगर बड़े पीसीस में चाहो तो वैसे भी आप कट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने बड़े भी नहीं किए हैं, छोटे भी नहीं किए हैं, मैंने इसे मीडियम साइज़ में कट कर लिया है क्योंकि मेरे बच्चों को मीडियम साइज़ के पीसीस ज़्यादा पसंद है, क्योंकि ये अचार मेरे बच्चे ही ज़्यादा खाएंगे, क्योंकि वो स्कूल में टिफ़िन में रोटी के साथ, पराठे के साथ आचार खाना बहुत ही पसंद करते हैं। तो उनके हिसाब से ही मैं ये आचार बना रही हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैंने कैरी को मीडियम पीसेस में कट कर लिया है और जो गुठली है उसके ऊपर जो कैरी का पार्ट होता है उसे भी हमें ले लेना है, उसे हम फेंक नहीं देंगे। उसमें से हम एकदम छोटे छोटे पीसेस निकालेंगे और उसे एकदम बारीक चॉप कर लेंगे। ये अचार जो हम बना रहे हैं वो बहुत ही रसदार बनेगा, एकदम रसा वाला होगा। तो उसके अंदर ये छोटे पीसेस घुल जाएंगे तो उसका टेस्ट और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए सारी कैरी को मैंने पीसेस में कट कर लिया है और अब निकाल लेते हैं एक बर्तन जो ढक्कन वाला हो। अगर आपके पास इस तरह का ढक्कन वाला बर्तन नहीं है तो आप कोई भी और पतीली ले सकते हो, लेकिन इसके ऊपर जो ढक्कन है वो ऐसा चूज़ करिए जो अच्छे से पतीली पे फिट हो जाए।
तो चलिए सारे जो पीसेस हैं उसको मैंने भर दिया है एक बर्तन में और ये जो छोटे पीसेस हैं उसको मैंने रख दिया है एक छोटी सी कटोरी में। और अब ये जो कैरी है उसके अंदर हम डाल देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, लेकिन जो आचार होता है उसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार से पाँच चम्मच जितना नमक ले लिया है और जिस कैरी को हमने छोटे पीसेस में कट किया है उसमें मैंने एक चम्मच जितना नमक डाल दिया है। और अब इसके अंदर हम हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी यहाँ पे मैंने बड़े पीसेस वाले जो कैरी है उसमें डेढ़ चम्मच जितनी हल्दी ली है और जो छोटे पीसेस वाली है उसमें मैंने हाफ चम्मच जितनी, मतलब कि आधे चम्मच जितनी मैंने हल्दी डाल दी है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने पीछे से थोड़ा सा ऐड किया है, तो तकरीबन पाँच से छः चम्मच जितना मैंने नमक डाल दिया है। और अब इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो प्रॉपर मिक्स करने के बाद इसे हमें ढक कर रख देना है 10 से 12 घंटे के लिए। ऐसा करने से केरे के पीसेस बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएंगे और हमारा अचार बहुत ही बढ़िया बनेगा, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। यहाँ पे 12 घंटों में हमें बीच-बीच में इसे 2 से 3 बार मिक्स करते रहना है, इसे इस तरह हिलाते रहना है ताकि सारे पीसेस के ऊपर जो नमक और हल्दी का कोटिंग है वो अच्छे से होते रहे और हमारी कैरी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह हमें उसे मिक्स करते रहना है। तो यहाँ पे मैंने 2 से 3 बार इसे मिक्स कर लिया है और उसी तरह ये जो छोटे पीसेस हैं कैरी के उसे भी हमें मिक्स कर लेना है। इसे चम्मच से इस तरह हम मिक्स करेंगे तो अच्छे से बढ़िया से मिक्स हो जाएगा। आप देख सकते हो कि थोड़ा-थोड़ा पानी छूटने लगा है हल्दी और नमक का। तो चलिए अब 12 घंटे हो चुके हैं और अब हमें इसे निकाल लेना है। फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपको मैं दिखाती हूँ कि कैरी के पीसेस कितने बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो चलिए अब इन सारे पीसेस को हमें सूखने के लिए रखना है। ये सारी प्रोसेस में ये जो प्रोसेस हम अभी कर रहे हैं वही थोड़ी लेंदी है, मतलब कि थोड़ी सी लंबी हो जाती है, बाकी अचार बनाने में इतना कुछ है नहीं। तो चलिए अब मैंने नीचे प्लेटफॉर्म के ऊपर थोड़े से न्यूज़पेपर बिछा दिए हैं और उसके ऊपर रख दिया है एक कॉटन का कपड़ा। यहाँ पे आप कॉटन का कपड़ा ही यूज़ करिएगा क्योंकि कॉटन सारा जो मॉइस्चर है कैरी के अंदर जो पानी निकला है वो सारा एब्जॉर्ब कर लेगा। आप यहाँ पे आपके पास कोई कॉटन का दुपट्टा है उसे भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब ले लेते हैं एक पतीली, उसके ऊपर रख देते हैं एक छलनी और ये जो सारी कैरी है इसे हमें छलनी में डाल देना है। उसका सारा पानी हमें निकाल लेना है और ये पानी को हमें फेंकना नहीं है, ये पानी का यूज़ आगे हमें करना है तो इसे हम फेंकेंगे नहीं। चलिए अब सारे पीसेस को हमें जो दुपट्टा है उसके ऊपर अच्छे से फैला लेना है। यहाँ पे हमें कैरी के पीसेस को सुखाने में एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो ग्रीन वाला पार्ट है उसे हम नीचे नहीं रखेंगे, मतलब कि दुपट्टे के सतह पर वो नहीं टच होना चाहिए। जो वाइट वाला पार्ट है जो अभी येलो हो गया है वो दुपट्टे को टच करे, उस तरह हमें उसे सुखा लेना है क्योंकि वो वाला पार्ट थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और उसके अंदर ही सारा मॉइस्चर होता है। तो हम इस तरह से रखेंगे तो जो दुपट्टे के अंदर उसका मॉइस्चर है सारा एब्जॉर्ब हो जाएगा।
और कैरी को हमें इस तरह सुखाना है जहाँ पे नेचुरल हवा चलती हो। आपके घर पे अगर विंडो है तो आप विंडो के पास इस तरह सुखा सकते हो। अगर आपके पास विंडो नहीं है तो उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको आगे बताऊंगी। तो चलिए पहले यहाँ पे ले लेते हैं खारेक। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 10 से 12 खारेक ले ली है। खारेक का टेस्ट मीठे अचार में बहुत ही बढ़िया लगता है, तो खारेक ज़रूर डालें। और इसे इस तरह हमें लंबे लंबे पीसेस में कट कर लेना है। मेरी मौसी जी गोड़ केरी का अचार बहुत ही बढ़िया बनाती थी और वो उसके अंदर खारेक डालती थी, तो तब से मैं भी गोड़ केरी के अचार में खारेक ज़रूर डालती हूँ। तो चलिए अब खारेक को हमें भिगाना है, तो हम किससे भिगाएंगे? जो पानी हमने निकाला है नमक और हल्दी वाला, उसमें ही हम इसे भिगा लेंगे। तो खारेक को तकरीबन हमें दो घंटों के लिए भिगा लेना है। और अगर आपके पास इस तरह की विंडो नहीं है तो आप पंखे के नीचे, मतलब कि डायरेक्ट पंखे के नीचे हम नहीं सुखाएंगे, पंखे से थोड़ा दूर उसे सुखाना है, क्योंकि डायरेक्ट पंखे के नीचे सुखाएंगे तो ये जो कैरी है वो एकदम चवड़ हो जाएगी, बहुत ही हार्ड हो जाएगी। चलिए यहाँ पे दो घंटे हो चुके हैं और खारेक भी भीग के अच्छे से रेडी है। तो इसे भी हमें छान लेना है और दो से तीन घंटे के लिए हमें इसे भी सूखने के लिए रख देना है। तो कैरी को टोटल हमें पाँच से छः घंटे के लिए सुखाना है। पाँच से छः घंटों में कैरी अच्छे से ड्राई हो जाएगी, उसका सारा जो मॉइस्चर है वो उड़ जाएगा, सारा एब्जॉर्ब हो जाएगा ये कॉटन के दुपट्टे में और नीचे न्यूज़पेपर है उसमें भी। चलिए पाँच से छः घंटे हो गए हैं और आप देख सकते हो कि हमारी कैरी एकदम अच्छे से ड्राई हो गई है और ये जो खारेक है वो भी अच्छे से ड्राई हो गई है। चलिए अब इस कैरी और खारेक को हमें ले लेना है एक बर्तन में, सब कुछ हमें मिक्स कर लेना है। आप नीचे देख सकते हो कि जो पानी है उसके धब्बे पड़ गए हैं क्योंकि न्यूज़पेपर और दुपट्टे ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में, सब कुछ साथ में ही निकाल लेंगे। तो चलिए अब करते हैं आगे की प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई के अंदर मैंने तकरीबन 250 ग्राम जितना मूंगफली का तेल ले लिया है, क्योंकि हम मूंगफली का तेल खाते हैं। अगर आप सरसों का तेल खाते हो तो आप यहाँ पे वो भी यूज़ कर सकते हो। अब गैस की फ्लेम को हमें ऑन कर देना है और मीडियम फ्लेम पे हमें तेल को गर्म करने के लिए रख देना है। चलिए अब थोड़े से मसाले निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार से पाँच लाल सूखी मिर्च ले ली है, एक चम्मच मैंने ले ली है काली मिर्च और एक मीडियम साइज़ का दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है और दो चम्मच मैंने सौंफ ले ली है। और यहाँ पे तकरीबन 200 ग्राम जितना मैंने आचार का मसाला ले लिया है। यहाँ पे हमारे गुजरात में मीठे आचार का मसाला मिलता है स्पेशली, तो वही मैंने यहाँ पे लिया है। यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है, तेल में अच्छे से धुआं उठने लगे तब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। थोड़ी सी हींग डाल के हम चेक कर सकते हैं कि तेल बराबर से गर्म हुआ है कि नहीं। चलिए तेल ठंडा हो रहा है तब तक हम कैरी के अंदर ये जो मसाला है वो डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारे घर में सबको थोड़ा सा तीखा अचार पसंद है, तो मैंने ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च और डाली है, तकरीबन एक से डेढ़ चम्मच जितनी मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है।
और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तेल को हमें एकदम ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गुनगुना रखना है। थोड़े से सौंफ के दाने डाल के देख लेंगे, सौंफ के दाने एकदम से ऊपर नहीं आए तो समझ लेना है कि तेल बराबर से गर्म है, मतलब कि जितना हमें चाहिए उतना गर्म है। और अब इसके अंदर डाल देंगे सौंफ, काली मिर्च, दालचीनी और लाल सूखी मिर्च जो हमने निकाल के रखी थी, सब कुछ इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इस मिक्सचर को हमें एकदम ठंडा होने देना है, एकदम रूम टेम्परेचर पे आए उतना हमें उसे ठंडा कर लेना है। तो चलिए जब तक तेल एकदम ठंडा हो रहा है तब तक कैरी के अंदर डाल देते हैं गुड़। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 800 ग्राम गुड़ लिया है। यहाँ पे हमने एक किलो कैरी ली थी, लेकिन गुठलियाँ और छिलके निकल गए, तो तकरीबन 800 ग्राम जितनी कैरी है। तो सामने हमें 800 ग्राम ही गुड़ लेना है। तो कैरी के बारोबार हम गुड़ ले लेंगे और गुड़ को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है तो तेल को भी डाल देंगे कैरी के ऊपर और ये सब कुछ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। गुड़, कैरी और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर इसे इस तरह कंची से दबा के हमें ढक कर रख देना है। तो इसे हमें एक दिन के लिए रख देना है, बीच में हमें एक से दो बार हिला लेना है। तो ये देखिए एक दिन हो गया है, बीच में मैंने इसे एक दो बार मिक्स किया था और गुड़ थोड़ा बहुत मेल्ट हो गया है। यहाँ पे मैंने कोल्हापुरी गुड़ लिया है क्योंकि कोल्हापुरी गुड़ का कलर अच्छा होता है, उसका कलर वाइट होता है, तो अचार का कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। और कोल्हापुरी गुड़ थोड़ा सा सॉफ्ट होता है बाकी गुड़ की कंपैरिजन में, तो इसे गलने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप अगर कोई और गुड़ का यूज़ कर रहे हो तो उसे एकदम बारीक चॉप करके ले तो वो भी फटाफट से गल जाएगा। चलिए अब ले लेंगे एक कांच की बरनी। ये एक किलो की बरनी है और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है, उसे कपड़े से पोंछ लिया है और धूप में रख दिया है सूखने के लिए। धूप में सुखाने के बाद ही हम इसका यूज़ करेंगे क्योंकि बरनी एकदम ड्राई होगी तो अचार बिगड़ने का चांसेस भी बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो चलिए यहाँ पे तीसरा दिन है और आप देख सकते हो कि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। मैं इसे हर रोज़ दो से तीन बार मिक्स करती रहती थी और इस तरह हमारा अचार एकदम रेडी हो गया है। तो तीसरे दिन आप इसे बरनी में भर सकते हो। बरनी को हम धूप में से लेके आए हैं, बरनी थोड़ी सी ठंडी हो जाए उसके बाद ही इसके अंदर हम अचार भरेंगे। आप देख सकते हो कि कितना रसदार, कितना कलरफुल, एकदम लाल चटक हमारा अचार बनके रेडी है। आप एक साल तक इसे स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी नहीं बिगड़ता है, लेकिन इसमें थोड़ी सी केयर करनी होती है। बरनी की साइड्स पे इस तरह अचार नहीं लगना चाहिए, अगर लग गया है तो इस तरह टिश्यू पेपर से हम पोंछ लेंगे। और बरनी में से अचार निकालते समय हम कोई जूठा बर्तन या फिर गीला बर्तन यूज़ नहीं करेंगे, तो ये एक साल तक ऐसा ही रहता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।